दोस्तों कहते हैं ना, किस्मत कब पलट जाए और किसके लिए पलट जाए, कब मेहरबान हो जाए, ये किसी को पता नहीं चलता। सोशल मीडिया पर आए दिन कुछ ऐसे चेहरे आते रहते हैं जिससे लोग अनभिज्ञ होते हैं और अचानक से वो चेहरे जब सामने आते हैं तो ऐसा लगता है जैसे इनसे कई जन्मों का रिश्ता है और वो इतने पसंद आने लगते हैं कि आप उनको बार-बार देखना पसंद करते हैं। कई बार लोग आपके सामने होते हैं लेकिन आप उनकी प्रतिभाओं को समझ नहीं पाते और अचानक से वो आपको इतने ज़्यादा पसंद आने लगते हैं और उनकी भी वो मेहनत जो वो इतने सालों से करते आए हैं कभी-कभी एक रात में ही सफल हो जाती है। आज बात करते हैं सोशल मीडिया पर छाए हुए एक नए स्टार की, जिनका नाम है shehzaan khan. आखिर कौन है shehzaan khan? Laung da Lashkara dance करते हुए अक्सर आपने यूट्यूब रील्स, शॉर्ट्स वगैरह में ये दिखाई देते होंगे। आखिर कौन है ये बंदा जिसकी इतनी ज़्यादा फैन फॉलोइंग है? क्यों लड़कियां इनकी स्माइल की दीवानी हो रही है? आपको बता दें कि laung da lashkara गाना इनका इतना ज़्यादा फेमस हुआ था कि इनको एक ही दिन में कई लाख सब्सक्राइबर और फॉलोअर्स मिल गए थे। इनको पसंद करने वालों में से संख्या लड़कियों की ज़्यादा है, यानी कि लड़कियां इनको ज़्यादा पसंद करती हैं। Laung da Lashkara इनका पहला ऐसा गाना नहीं है जो हिट हुआ है, इससे पहले भी ये लोगों की नज़रों में आए थे, लेकिन जितनी ख्याति इन्हें laung da lashkara गाने से मिली है इतनी शायद किसी गाने से नहीं मिली। आपको बता दें कि एक इंटरव्यू में shehzaan ने कहा कि जब मैं लोगों के यहाँ पर ज़्यादा जाता हूँ, स्टेज शोज़ वगैरह करने के लिए, स्पॉन्सर्स के लिए जाता हूँ, तो वहाँ पर मुझसे अक्सर क्वेश्चन किया जाता है और रिक्वेस्ट की जाती है कि laung da lashkara गाना के पर डांस हमें सिखाओ। आपको बता दें कि जब से इनका गाना फेमस हुआ है काफ़ी सेलिब्रिटी भी इनको कांटेक्ट कर चुके हैं इनके साथ रील बनाने में और इन्होंने वो बनाई भी है। बात करते हैं इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में। इनका पूरा नाम है shehzaan khan. ये मुंबई के रहने वाले हैं और इनका जन्म मुंबई में ही हुआ है। shehzaan का जन्म 1996 में हुआ था। अभी ये 27 साल के हैं। ये प्रोफेशन से एक डांसर और कोरियोग्राफर है। ये मुस्लिम धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं और फिलहाल ये इंडिया में ही मुंबई में रहते हैं। इन्होंने अपनी स्कूलिंग और हायर क्वालिफिकेशन, ग्रेजुएशन सभी मुंबई से ही की है। सबसे पहले इन्होंने जग्गा जासूस में as a background dancer dance किया था। shehzaan कई तरीके के डांस कर सकते हैं। ये ना सिर्फ एक कोरियोग्राफर है बल्कि ये काफ़ी अच्छे डांसर भी है, लेकिन उस वक्त तो किसी की भी नज़र इन पे नहीं पड़ी। इसके बाद इन्होंने काफ़ी फिल्म के गाने किए हैं और उसके बाद बैकग्राउंड डांसर की तरह इन्होंने अपना करियर बनाया। लेकिन ये रातों रात फेमस हुए जब इनका laung da lashkara dance social media पर छा गया। shehzaan का मानना है कि उनको भी ये उम्मीद नहीं थी कि किस तरीके से एक दिन में ही वो इतने ज़्यादा फेमस हो जाएंगे और लोग इनको काफ़ी यानी कि इतना ज़्यादा पसंद करने लगेंगे। बात करते हैं इनकी हाइट की। इनकी हाइट है 5 फुट 8 इंच, वेट 76 के करीब अगर बात करें इनके हेयर और आई कलर की तो ब्लैक है। shehzaan khan को शाहरुख खान काफ़ी ज़्यादा पसंद है और ये अपनी फिजिक्स और हेल्थ पर काफ़ी अच्छा ध्यान देते हैं। इनकी नेटवर्थ एक करोड़ के करीब है। अगर बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो इसके बारे में कोई भी अभी जानकारी नहीं है, लेकिन सूत्रों के हिसाब से ये अनमैरिड है, पर इनकी कोई भी जानकारी यानी कि इनके माता पिता और भाई बहन की कोई भी जानकारी कहीं भी सोशल मीडिया पे अवेलेबल नहीं है। इनका यूट्यूब चैनल और इंस्टाग्राम दोनों ही हैं। आपको दोनों के लिंक नीचे दे दिए जाएंगे, आप चाहे तो उनको फॉलो कर सकते हैं। अगर बात करें इनके फेवरेट एक्टर की तो शाहरुख खान और ऋतिक रोशन इनके फेवरेट एक्टर और हैं। और एक्ट्रेस की बात करें तो कायरा आडवाणी इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इनको मराठी फूड खाने का शौक़ है और ये गोवा में रहना सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। फेवरेट कलर इनका येलो है। आपको shehzaan khan कैसे लगते हैं और क्या ये जानकारी जो आपको मैंने बताई है ये इसके बारे में आपको कुछ भी जानकारी थी तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिएगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.